दोस्तों स्वागत है आपका। भारत ने शानदार जीत दर्ज करते हुए SEMIFINAL में अपनी जगह बना ली, छह में से छह जीत। क्या शानदार परफॉर्मेंस रही आज। बल्लेबाजी जरूर आप कह सकते हैं कि काफ़ी आज निराशाजनक रही है। हालांकि कुछ बल्लेबाजों ने अच्छा प्रदर्शन किया, जैसे rohit sharma जिन्हें मैन ऑफ द मैच घोषित किया गया। इसके अलावा सूर्य कुमार यादव ने जिस तरह से पारी खेली, काबिल तारीफ पारी रही। उसके साथ साथ जिस तरह से आप कह लीजिए कि के एल राहुल ने पारी खेली, वो भी काफ़ी अच्छी पारी रही है। आज की जो पिच थी, सबसे बड़ी बात यह रही है कि लाल विकेट का लाल विकेट था, और लाल विकेट कहने का मतलब कि लाल मिट्टी का विकेट था। और इसमें आप हमेशा से ही जानते हैं कि अमूमन मुंबई में विकेट देखने को मिलता है, क्योंकि वहाँ लाल मिट्टी के विकेट ज़्यादा चलते हैं। तो लाल विकेट की एक आपको मैं खासियत बताता हूँ कि वहाँ पे आपको जब भी कभी मैच होगा तो आप देखेंगे कि वो जो विकेट होता है वो हमेशा बाउंस और टर्न दोनों लेकर के आता है। तो आपको अगर स्पिनर्स आपके पास अच्छे हैं, क्वालिटी स्पिनर्स हैं, तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देकर देकर के जाएंगे। जैसा भारत की तरफ से आपको देखने को मिला, चाहे कुलदीप यादव को, कुलदीप यादव ने जिस तरह से एक बोल्ड मारा, उसके अलावा एल बी डब्ल्यू किया लियाम लिविंगस्टन को, तो उससे आपको एक अंदाज़ा हो जाता है कि लाल मिट्टी का जो विकेट है वो किस तरह चलता है। अमूमन बॉल बाउंस होता है और टर्न होता है, वो चीज़ हमको देखने को मिली आज। तो ये पहले से एक चीज़ लग रहा था कि अगर इकाना स्टेडियम में है, लाल मिट्टी का विकेट में अगर मैच होगा, तो आप ये कह सकते हैं कि हो सकता है कि जो भारतीय टीम है वो तीसरा स्पिनर भी बढ़ा सकती है, एक मिडिल पेसर को डाउन करके, और शायद रविचंद्रन अश्विन को मौका दिया जा सकता है आज के विकेट में, क्योंकि स्पिनर्स फ्रेंडली विकेट होता है लाल मिट्टी का विकेट, तो थोड़ा सा उसमें हेल्प मिलती है। ऐसा कुछ खास देखने को मिला नहीं भारतीय टीम से। भारतीय टीम जो पिछले मैच में खेल रही थी जिस कॉम्बिनेशन के साथ, उसी कॉम्बिनेशन के साथ इस मैच में भी उतरी और परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहा है। बल्लेबाजी के हिसाब से शुरुआत में जिस तरह से बल्लेबाजी देखने को मिली, टॉस हार जाती है भारतीय टीम, और rohit sharma हालांकि कप्तान जो है वो टॉस के टाइम पे कहते भी हैं कि अगर हम टॉस जीते तो हम भी बैटिंग करने जाते हैं, लेकिन वैसा कुछ खास देखने को मिला नहीं। आज के मैच में एक चीज़ अगर आपने देखी होगी कि rohit sharma का जो टेम्परामेंट है, जो आप कह सकते हैं कि maturity being as a captain, वो कितनी शानदार थी, इसका जीता जागता उदाहरण आज के मैच में आपको देखने को मिला। आपने देखा जिस तरह से शुरुआत की थी rohit sharma ने, बॉल मिल रहा है पुल के लिए, वो छक्के मार रहे हैं, निकल करके मार रहे हैं, मतलब रिस्क ले रहे हैं, हमेशा वो रिस्क लेकर के थोड़ा सा बैटिंग करते हैं, अपने जो उनका कंफर्ट जोन है उसमें वो खेलने को देखते हैं, पुल मारते हैं, अमूमन निकल के मारते हैं, स्पिनर्स को बहुत ज़्यादा हावी नहीं हुए देते हैं। तो शुरुआत में तो आप उनकी बैटिंग अगर देखें तो बहुत शानदार रही है। शुभमन गिल, गिल का विकेट जरूर जल्दी गिर जाता है, फिर उसके बाद virat kohli आते हैं, वो प्रेशर में आउट होते हैं। पहली बार मैंने बहुत दिनों बाद ऐसा देखा है कि आज virat kohli जो है वो प्रेशर में आउट हो गए, कंटिन्यू उनको बॉल डॉट कराई जा रही थी, और मुझको ऐसा पर्सनली लग रहा था कि शायद ऐसा नहीं होगा, क्योंकि virat kohli स्पेशलिटी के प्लेयर है, इस टेम्परामेंट के बल्लेबाज है कि उनको इस चीज़ का फर्क नहीं पड़ता है कि ठीक है, वो जानते हैं कि अगर मैं दस बॉल पंद्रह बॉल डॉट खेलूंगा तो उसके बाद मैं उसको कोप अप करने के लिए तैयार हूँ, मैं किसी भी टाइम पे उसको वो कर सकता हूँ, मतलब ओवरकम कर सकता हूँ। लेकिन कुछ भी ऐसा देखने को मिला, आज प्रेशर में वो आउट हो गए, दो विकेट गिर जाता है, और उसके बाद जो असली rohit sharma का कैरेक्टर है वो देखने को मिलता है। वो बहुत अच्छी चीज़ आज मुझे लगी, बीइंग ऐसे आप इतने बड़े प्लेटफॉर्म पे अगर आप खेल रहे हैं, वर्ल्ड कप जैसा मैच है, वहाँ पे जब आप इतना मैच्योरिटी दिखाते हैं कि आप अपना नेचुरल गेम को थोड़ी देर के साइड में रख करके और धीरे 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 करके आप खेलते हैं, आप एक तरह से विकेट रोक करके रखते हैं ताकि टीम के जो है वो कोलैप्स ना कर पाए, जो बाकी दूसरे तरफ से विकेट गिर रहे थे कंटिन्यू वो ना हो। हालांकि बीच में अच्छी पार्टनरशिप लगी देखने को मिली हमें, चाहे कि अब राहुल के साथ रही हो या फिर बाद में आपके ये सूर्य कुमार यादव ने जिस तरह से थोड़ा सा साथ निभाया, तो बिल्कुल अभी कह सकते हैं कि जो मैच्योरिटी और जो टेम्परामेंट बीइंग एज ए कप्तान, जो जैसा कप्तान होना चाहिए वैसा जो दिखाया rohit sharma ने, उसके आपको फुल मार्क्स मिलेंगे। और उसी की बदौलत भारतीय टीम एक अच्छे टोटल तक पहुंची। बहुत बड़ा टोटल नहीं था, लेकिन आज के जैसा विकेट चल रहा था, टर्न एंड बाउंस था, बल्लेबाजों के लिए उतना ज़्यादा मदद नहीं थी आज के विकेट में। आज बॉलर्स का विकेट था, आपने देखा ही है जिस तरह से इंग्लैंड ने गेंदबाजी की भारतीय टीम के खिलाफ दो सौ उनतीस रन का रोका, फिर उसके बाद जिस तरह से गेंदबाजी भारत करने आया और जिस तरह से उन्होंने रोक दिया सौ रन से, आप आप शायद उम्मीद न किए होंगे कि दो सौ उनतीस रन का टारगेट चेस करते हुए इंग्लैंड की टीम मतलब सौ रनों से हार जाएगी। शायद आपने भी इस चीज को बिलीव नहीं किया होगा, मैंने भी बिलीव नहीं किया था। मुझे ये लगा था कि मैच अच्छा होगा क्योंकि विकेट हमने देख लिया था ऑलरेडी, तो ये समझ में आ गया था कि विकेट तो अच्छा चलने वाला है, मतलब मजा आएगा गेम में। दो सौ उनतीस, दो सौ तीस रन आपको दिख जरूर रहे हैं, लेकिन मैच जो है वो फंसेगा और अच्छा जाएगा। लेकिन इतना मुझे उम्मीद नहीं थी कि शायद भारतीय टीम दस मतलब सौ रन से ही जीत जाएगी। तो ऐसा कुछ भी नहीं एक्सपेक्ट किया था, शायद मैंने भी नहीं किया था, आपने भी नहीं किया होगा। तो उस हिसाब से अगर देखा जाए तो गेंदबाजी जिस तरह से रही है और जिस तरह से आ, मदद मिली है, तो rohit sharma का <clears throat> जो रोल रहा है बीइंग एज ए कप्तान वो निखर कर गया। उन्होंने टीम की सिचुएशन देखा, अपने सेल्फ गेम को थोड़ा सा साइड किया और ये चीज़ बहुत अच्छी लगी आज। आप जब कप्तान होते हैं तो टीम के ऊपर आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि आप टीम को लेकर के चले, वैसा कुछ देखने को मिला कप्तानी पे तो कोई सवाल ही नहीं उनके आ, इस समय की जिस तरह से वो चेंजेस करते हैं, नए नए प्रयोग करते रहते हैं, फील्ड चेंजेस करते हैं, जो रोटेशन है बॉल बॉलिंग का वो देखने को मिलती है। जब जब देखा आपने कि दो सौ तीस रनों का जो पीछा कर रही थी इंग्लैंड की टीम, तब गेंदबाजी में जिस तरह से परिवर्तन करते हैं बुमराह और सिराज जो शुरुआत में लेकर के आते हैं स्पेल, वहाँ पे ब्रेक थ्रू मिलता है। फिर उसके बाद शमी जिस तरह आते हैं, उन्होंने तो एकदम तगड़ी मतलब फाड़ के रख दिया आज इंग्लैंड टीम को। तो जिस तरह से वो परफॉर्मेंस करते हैं, फिर आप उनको कंटिन्यू चार से पाँच ओवर कराते हैं और जो एक फ्लो बना रहता है मीडियम पेसर का, अमूमन आप देखते हैं कि एक ओवर एक ओवर से वो थोड़ा सा बॉडी जब गर्म होता है तो वो थोड़ा सा उनको फ्लो में आता है बॉडी। तो उस हिसाब से जब आप उनको कंटिन्यू करा रहे हैं, फिर बहुत अच्छा चेंज आपने किया, कुलदीप यादव को लेकर के आए, जिस तरह से उन्होंने बटलर को बोल्ड मारा, वो काबिल तारीफ आया। तो गेंदबाजी में जिस तरह से परिवर्तन रहे हैं, फील्डिंग में जिस तरह आपने चेंजेस किए, वो बहुत काबिल तारीफ रही है। एक चीज़ और यहाँ पे देखिए, देखने वाली बात है कि 2019 का जो वर्ल्ड कप रहा उसमें इंग्लैंड की टीम चैंपियन रही है। ऑब्वियसली बात आप सभी जानते हैं कि डिफेंडिंग चैंपियन है, लेकिन इस वर्ल्ड कप में जिस तरह से उनका प्रदर्शन रहा है, आप भी शायद इतना एक्सपेक्ट नहीं करेंगे कि भारतीय टीम फिलहाल टॉप पे है और इंग्लैंड की टीम एकदम बॉटम में है, दसवें पायदान पे है। नौ मतलब टीमों का फर्क हो गया है भारतीय टीम और इंग्लैंड की टीम के बीच में। क्या आपने कैसा एक्सपेक्ट किया था? आप अगर देखेंगे भारतीय टीम 2011 में वर्ल्ड कप जीती है, उसके बाद आईसीसी टूर्नामेंट की अगर बात करूँ तो 2013 में आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी जीती है। उसके बाद से जरूर भारत के कैबिनेट में फिलहाल कोई अभी दस साल हो गए हैं, दो हज़ार तेरह में लास्ट आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी मिली थी भारतीय टीम को, जीता था उन्होंने, और आज दो हज़ार तेईस है। दस साल में एक भी फिलहाल आईसीसी जो ट्रॉफी है वो भारतीय कैबिनेट में नहीं है। लेकिन क्या आपने ये देखा कि भारतीय टीम का परफॉर्मेंस कभी बहुत ज़्यादा डाउन हुआ हो? आप 2015 का वर्ल्ड कप देखिए, जो वनडे वर्ल्ड कप है, उसके बाद आप 16 में आप देखिए टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप रहा है, फिर उसके बाद 2017 का चैंपियंस ट्रॉफी रहा है, या इसके बाद 2019 का आप वर्ल्ड कप देखिए वनडे वर्ल्ड कप, कहीं भी आपको वहाँ पे भारतीय टीम SEMIFINAL न्यूजीलैंड से हार करके बाहर हो जाती है। तो कहीं भी आप अगर देखेंगे कि दो हज़ार के बाद भारतीय टीम के जो खेल है उसमें बहुत ज़्यादा गिरावट आई हो, ऐसा बिल्कुल भी देखने को आपको नहीं मिला। हमेशा ही भारतीय टीम का जो क्रिकेट का स्तर रहा है वो एक कदम ऊपर ही चला गया है। दो आईसीसी के टेस्ट जो चैंपियंस ट्रॉफी हुई है, आईसीसी टेस्ट चैंपियनशिप हुई है, उसमें आप देखिए कि दो बार में दोनों बार भारत फाइनल खेला। तो आप अगर देखेंगे तो तीनों फॉर्मेट में भारत की तरक्की हुई है। लेकिन अगर आप इंग्लैंड के परफॉर्मेंस को देखिए, कोई कह सकता है आज के परफॉर्मेंस को देख करके या इस वर्ल्ड कप में परफॉर्मेंस को देख करके इंग्लैंड के कि ये क्या सही वही डिफेंडिंग चैंपियन है जो दो हज़ार उन्नीस में वर्ल्ड कप उन्होंने उठाया था? शायद आप नहीं कहेंगे, क्योंकि उनका परफॉर्मेंस ऐसा नहीं रहा है। अगर आप देखेंगे 2019 की टीम और 2023 की टीम, बहुत नॉमिनल चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे। तब पॉइंट मॉर्गन कप्तान थे, आज jos buttler है। कुछ प्लेयर्स चेंजेस हुए हैं। आप बेस्ट ऑफ को वो संन्यास ले चुके थे, आप उनको वापस आते हैं, क्या परफॉर्मेंस आपको देखने को मिली? कुछ भी नहीं देखने को मिली, कुछ खास परफॉर्मेंस बिल्कुल भी नहीं। देखिए आपके पास एक बल्लेबाज है जिसके बल्ले सामने निकल गया है, वो भी डेविड मलान है। तो क्या एक बल्लेबाज के ऊपर पूरी टीम टिकी रहेगी? आपने आपने अगर देखा होगा मैच में डेविड विली लास्ट में आकर के छक्का लगाते हैं बुमराह को, वो छक्का देख करके क्या लगता है आपको कि वो कोई टैलेंटर मार देगा? शायद नहीं लगेगा बिल्कुल। मैंने भी मैं देखा, मैं मतलब एक्सपेक्ट नहीं किया था कितना शानदार छक्का। आपके फर्स्ट ओपनर से लेकर के ग्यारहवें नंबर का जो प्लेयर आता है वो बल्लेबाजी कर रहा है, लेकिन जब आपकी टीम, आपके बल्लेबाज आपको रन लगा करके नहीं देंगे तो आप, मुझे लगता है कि अभी तीन मैच बचे हैं, तीनों मैच इंग्लैंड हार करके जाएगी यहाँ से। सफर लगभग लगभग आप कह सकते हैं कि ओवरव्यू आप एक बार दे सकते हैं कि भारतीय जो इंग्लैंड टीम है उसका सफर खत्म हो चुका है। तीन मैच है, तीन मैच में आप आपके पास ऑलरेडी दो पॉइंट है, तीन मैच जीतेंगे तो आपके पास टोटल आठ पॉइंट होंगे। आठ पॉइंट में आपको क्या मिलेगा? ऑलरेडी जो दो टीमें हैं जो तीसरे और तीसरे और चौथे नंबर पे है वो लोग ऑलरेडी आठ आठ पे हैं। वहां से जीतेंगी टीमें, तीन तीन मैच अभी सभी के बचे हैं, एक ही मैच अगर जीतेंगी दोनों टीमों में, ये कह रहा हूँ कि एक एक मैच भी जीतेंगी तो उनके दस दस पॉइंट होंगे। तो टेक्निकली आप देखा जाए तो, तो बाहर हो चुके हैं। तो आपने डिफेंडिंग चैंपियन होने के नाते क्या परफॉर्मेंस किया यहाँ पे? शायद कुछ भी नहीं, कुछ भी हासिल नहीं कर पाए आप यहाँ पे। और ऐसा एक्सपेक्ट हम नहीं करने कर रहे थे। और being as a Indian cricket के फैन होने के नाते हम सब चाहते हैं कि भारतीय टीम जीते, भारतीय टीम ऐसा प्रदर्शन कर भी रही है, बहुत शानदार प्रदर्शन कर रही है। लेकिन एक क्रिकेट फैन होने के नाते या क्रिकेटिंग आप ये कहें कि जिस तरह भारत में क्रिकेट को एक धन की तरह देखा जाता है, तो हम हमेशा एक अच्छे खेल को भी देखते हैं। हमने कल के खेल को भी इंजॉय किया जो ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के बीच में हुआ था, चार सौ रन लगभग लगभग एक दिन में करीब करीब आठ सौ रन बन गए, उसको चेस भी किया, पांच रन से हारे, लेकिन हमने उस गेम को भी बहुत इंजॉय किया। चाहे ऑस्ट्रेलिया की बैटिंग रही हो या उसके बाद जिस तरह से न्यूजीलैंड ने चेस किया, वो भी बहुत शानदार रहा है। लेकिन अगर आप बात करें खेल की, तो किस तरह का आपने खेल प्रदर्शन किया इस वर्ल्ड कप में, शायद आपको इसकी आ, बहुत डीप में आपको जाकर के सोचना पड़ेगा और बहुत टफ डिसीजन लेने पड़ेंगे आपको, क्योंकि आपके ऊपर एक तमगा लगा हुआ है कि आप डिफेंडिंग चैंपियन हैं दो हज़ार उन्नीस के, आप वर्ल्ड चैंपियन रहे हैं, और उसके बाद आप ऐसा प्रदर्शन है कि छह मैच के बाद आप टेबल के बॉटम में हैं, सिर्फ दो अंक के साथ। एक मैच आपने जीता, उसके बाद सारे मैच आप हार गए हैं।
तो शायद ऐसा एक्सपेक्टेशन तो नहीं रही है। और भारतीय टीम का जितना तारीफ करे उतना कम है। थोड़ा सा आज बल्लेबाजी में जरूर खराबी देखने को मिली, बहुत ज़्यादा तो नहीं। अब ये नहीं कहेंगे कि फ्लॉप रही बल्लेबाजी या कोलैप्स हुई है, लेकिन थोड़ा बल्लेबाजी कह सकते हैं कि कुछ फ्लॉप रही है। हम एक्सपेक्ट कर रहे थे क्योंकि virat kohli फॉर्म में थे, के राहुल फॉर्म में थे, तो हम उसे और एक्सपेक्ट कर रहे थे कि रन बनेंगे, लेकिन ऐसा कुछ देखने को मिला नहीं। लेकिन अच्छी चीज़ ये रही कि कप्तानी पारी जिस तरह से rohit sharma ने खेला और सूर्य कुमार यादव के ऊपर आप ट्रस्ट कर रहे हैं, उन्होंने बहुत अच्छा साथ निभाया, आज उनचास रन बनाए। अनफॉर्चुनेट रहा वो पचास नहीं कन्वर्ट कर पाए, वो अगर खड़े होते तो शायद ये स्कोर ढाई सौ तक आराम से चला जाता, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं होती। लेकिन ठीक है, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस रहा है। लेकिन जितनी तारीफ करें आज भारतीय टीम में गेंदबाजी की, चाहे आप बुमराह की बात करिए, mohd shami की बात करिए, आप, आप बात करिए कुलदीप यादव की या रवि जडेजा की बात करिए, सभी ने टॉप क्लास परफॉर्मेंस किया है। तो इस वर्ल्ड कप में जिस तरह से भारतीय टीम का कॉम्बिनेशन चल रहा है, मुझे लगता है बहुत अच्छा है और काबिल तारीफ परफॉर्मेंस चल रहा है इस तरह से। और ऐसे ही चलता रहा तो इस बार जो वर्ल्ड कप है वो हम भारतीय जरूर उठाएंगे। दस साल बाद, अब दो हज़ार ग्यारह माफ कीजिएगा, बारह साल बाद, दो हज़ार ग्यारह के बाद अब वनडे वर्ल्ड कप जो है वो हमारी झोली में जरूर गिरेगा। इसी तरह हम परफॉर्मेंस चाहेंगे कि ये भारतीय टीम करती रहे। तो ये कुछ आज की मैच का match report. उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। लगा होगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। आप अपने सुझाव या अपने आपकी कोई जो भी आप अपने ओपिनियन है वो हमें कमेंट बॉक्स के माध्यम से जरूर बताइएगा। अब फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू। और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाइए। Thank you.